स्टडी विद your master में आपका स्वागत है। आज हम वर्क एंड टाइम में टाइप 16 के क्वेश्चन को लेकर आए हुए हैं, जो सी एस एल दो हज़ार तेईस प्री का क्वेश्चन है बच्चे। और ये क्वेश्चन है कि ए किसी काम को 24 दिन में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को 30 दिन में पूरा कर सकता है। यदि दोनों मिलकर इस पर 8 दिन तक काम करते हैं तो काम का कितना अंश शेष रह जाता है। बच्चे, इसमें दिया हुआ है कि कितना भाग उसमें शेष बच जा रहा है। टोटल काम है हमारे पास, उसमें से कितना भाग शेष बच रहा है। तो इसको हल करते हैं बच्चे, देखते हैं कि कैसे ये हल होता है। हम प्रोसेस से चलते हैं। ए क्या है, 24 दिनों में कंप्लीट करता है। ए 24 दिनों में कंप्लीट करता है। बी उसे 30 दिनों में कंप्लीट करता है, जब अलग अलग वो काम करते हैं। यदि दोनों मिलकर 8 दिन तक काम करते हैं, यहाँ से टोटल वर्क हम निकाल लेते हैं और इनकी इफिशियंसी निकाल लेते हैं। 24 और 30 का एलसीएम अगर हम लेते हैं बच्चे, आ जाता है 120 यूनिट वर्क। हमारे पास टोटल कितना वर्क है, 120 यूनिट वर्क है। और यहाँ से इनकी इफिशियंसी अगर हम निकालते हैं बच्चे तो हो जाएगा चौबीस पचे एक सौ बीस और तीन चौका बारह, यानी चार यूनिट पर डे के हिसाब से बी कार्य करता है। और अगर ए और बी दोनों साथ मिलकर काम करते हैं बच्चे, ए और बी दोनों अगर साथ मिल गए तो कितना काम करते हैं, पाँच और चार, नौ यूनिट पर डे के हिसाब से कार्य करते हैं। भाई इनकी अपनी इफिशियंसी के हिसाब से कार्य करेंगे, नौ यूनिट पर डे के हिसाब से कार्य करते हैं। उस नौ यूनिट को पर डे के हिसाब से कार्य करते हैं और कितने दिन तक कार्य करते हैं, आठ दिन तक कार्य करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसमें आठ से अगर हम मल्टीप्लाई कर दें तो टोटल वर्क पता चल जाएगा कि उन्होंने कितना काम कंप्लीट किया। तो आठ नवा बहत्तर, यानी बहत्तर यूनिट काम वह आठ दिन में कंप्लीट कर लेते हैं। अब पूछ रहा है कि शेष काम कितना रह गया था, ठीक। तो शेष काम कितना हमारे पास 120 यूनिट है, तो 120 यूनिट में से अगर हम बहत्तर यूनिट घटा देते हैं तो बच्चे क्या आता है हमारे पास, टोटल 48 यूनिट आ रहा है, काम बच रहा है। और कितना अंश शेष रह जाता है वो अंश पूछ रहा है, भाग पूछ रहा है। तो हमारा टोटल वर्क कितना था 120, तो यानी 48 का 120 अगर हम निकालते हैं, 120 में से भाग निकालेंगे ना कि कितना भाग बचा हुआ है, तो यहाँ से ये हो जाएगा छः आठे आठ छठ अड़तालीस, या छः आठे अड़तालीस और बारह छः दूनी बारह बीस, ये हो जाएगा चार दूनी आठ, चार पचे बीस, यानी आ जाएगा दो बटे पाँच भाग शेष बच रहा है बच्चे, दो बटे पाँच भाग शेष बच रहा है। और बहत्तर यूनिट उन्होंने काम कंप्लीट किया, शेष काम कितना है दो बटे पाँच भाग, यानी option number C. Next question को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बच्चे क्या है, दिया है कि ए किसी काम को 18 दिनों में पूरा कर सकता है और बी उसी काम को 24 दिनों में पूरा कर सकता है। यदि दोनों मिलकर इस पर पाँच दिन तक काम करते हैं तो काम का कितना अंश शेष रह गया? ये भी बच्चे सी एच एल दो हज़ार तेईस प्री का क्वेश्चन है। कई शिफ्ट में एग्जाम होता है चूंकि, तो दूसरे शिफ्ट का ये क्वेश्चन दिया हुआ है। तो इसको देखते हैं कि सेम टाइप से दिया हुआ है तो उसको भी उसी तरह से हल किया जाए। तो यहाँ पे भी दिया हुआ है बच्चे, ए कितने दिन में करता है? 18 दिनों में कंप्लीट करता है। अकेले जब काम करता है तो 18 दिन में करता है। बी जब अकेले करता है तो 24 दिनों का समय लेता है उस काम को करने में। तो यहाँ से हम टोटल वर्क निकाल लेते हैं और उनकी इफिशियंसी निकाल लेते हैं। 18 और 24 का एलसीएम हो जाएगा टोटल बच्चे बहत्तर यूनिट वर्क हो गया हमारे पास। टोटल हमारा कितना है वर्क है? टोटल बहत्तर यूनिट वर्क है। तो हम देखते हैं अट्ठारह चौक बहत्तर यानी एक इफिशियंसी कितनी है? चार यूनिट पर डे के हिसाब से है। और बी की इफिशियंसी कितनी है? चौबीस या बहत्तर यानी तीन यूनिट पर डे के हिसाब से बी कार्य करता है। यही ना? तो अब कह रहा है कि पांच दिन तक काम करते हैं, यानी ए और बी जब दोनों साथ मिलते हैं बच्चे तो उनकी इफिशियंसी कितनी होती है? चार और तीन सात, सात यूनिट पर डे के हिसाब से वो कार्य करते हैं। और कितने दिन तक कार्य करते हैं? टोटल पांच दिन तक कार्य करते हैं। तो यहाँ पे पांच से हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि उन्होंने टोटल कितना यूनिट काम कंप्लीट किया, यानी सात पचे पैंतीस यूनिट उन्होंने काम कंप्लीट किया है। अब उस शेष काम कितना रह जा रहा है बच्चे? तो बहत्तर में से पैंतीस चला जाएगा तो बच्चे कितना हो जाएगा? जो शेष काम हमारा है वह शेष काम कितना है? बहत्तर में से पैंतीस अगर हम घटाते हैं तो कितना आता है? सैंतीस यूनिट वर्क बच रहा है। और सैंतीस यूनिट वर्क बच रहा है और टोटल भाग हमारे पास कितना वर्क है? टोटल बहत्तर यूनिट वर्क है। तो सैंतीस बटे बहत्तर हो जाएगा। अगर पूछ रहा है कि कितना अंश शेष रह जाता है तो टोटल में से हम क्या करेंगे? टोटल में हम, टोटल से हम जो बचा हुआ है उससे भाग दे देंगे तो हमें पता चल जाएगा कि टोटल अंश हमारा कार्य कितना बचा हुआ है, यानी सैंतीस बटे बहत्तर, ऑप्शन नंबर बी। देखिए क्वेश्चन चूंकि बड़े दिख रहे हैं लेकिन हल करने में कितनी आसानी से हल हो जा रहे हैं ये क्वेश्चन। तो अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं जो इसी पे आधारित क्वेश्चन है बच्चे। दिया हुआ है कि कि ए किसी काम को 16 दिनों में पूरा कर सकता है और बी उस काम को 24 दिनों में पूरा कर सकता है। यदि दोनों मिलकर इस पर 6 दिन तक काम करते हैं तो काम का कितना अंश शेष रह गया। अब चूंकि यहाँ पे बच्चे क्या है, फ्रैक्शन में आंसर नहीं पूछा है, वह कितने में पूछा है, परसेंटेज में पूछा है। तो परसेंटेज हम निकाल लेंगे, तो परसेंटेज के हिसाब से काम करते हैं। थोड़ा सा क्वेश्चन इसमें चेंज कर दिया है, बस वही परसेंटेज में आंसर दिया है। तो परसेंटेज निकालने के लिए कोई दिक्कत नहीं है बच्चे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ए किसी कार्य को 16 दिन में लेता है, बी उसी कार्य को चौबीस दिन में लेता है, कंप्लीट कर लेता है। तो ये हो जाएगा टोटल वर्क हमारा कितना हो जाएगा? 48 यूनिट हो जाएगा। चौदह, सोलह और चौबीस का एलसीएम लेते हैं तो कितना आता है? 48 यूनिट फोर्टी एट आता है। तो ये हो जाएगा सोलह तिया अड़तालीस, तीन यूनिट पर डे के हिसाब से ए कार्य करता है, चौबीस दूनी अड़तालीस यानी दो यूनिट पर डे के हिसाब से बी कार्य करता है। तो दोनों मिलकर छह दिन काम करते हैं। तो बच्चे ए और बी जब दोनों मिलकर कार्य कर रहे हैं तो कितना काम कर रहे हैं? तीन और दो, पाँच यूनिट पर डे के हिसाब से कार्य कर रहे हैं। और कितना दिन तक काम कर रहे हैं? छह दिन तक काम कर रहे हैं। तो काम कितना कंप्लीट हुआ? टोटल तीस यूनिट काम कंप्लीट हुआ। शेष कितना काम बचा बच्चे? जो हमारा शेष काम है वह कितना बचा है? 48 में से अगर हम 30 घटाते हैं तो कितना बचा है? 18 यूनिट। 18 यूनिट काम शेष बच रहा है, ठीक। और 18 यूनिट काम कितने से बच रहा है? 48 से बच रहा है। तो ये कितना हो जाएगा? 18 बटे अड़तालीस और गुणे सौ, चूंकि परसेंटेज में पूछा हुआ है तो क्या करेंगे? परसेंटेज बटा सौ हो जाएगा। तो ये हो जाएगा छः तिरी अट्ठारह, छः आठे अड़तालीस, चार दूनी आठ, पच्चीस चौका सौ। ये हो जाएगा पच्चीस तिया पचहत्तर बटा दो बराबर क्या हो जाएगा? सैंतीस सही एक बटा दो परसेंटेज। यानी अगर परसेंटेज के रूप में अगर हम देख रहे हैं तो काम कितने दिनों में कंप्लीट, कितना परसेंट काम बाकी रह रहा है? सैंतीस सही एक बटा दो परसेंट, ऑप्शन नंबर बी। ठीक, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में कुछ अलग टाइप के क्वेश्चंस को लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।